हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे चश्मा और कॉन्टैक्ट लेंस में कौन सा बेहतर है। तो इन दोनों के एडवांटेज और डिसएडवांटेज आपको मैं बताऊंगा, उसमें आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा बेहतर होता है, कॉन्टैक्ट लेंस या चश्मा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र चौधरी, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल youtuber netra में। दोस्तों हम बात कर रहे थे कॉन्टैक्ट लेंस और स्पेक्स के बारे में कि दोनों में बेस्ट कौन सा होता है। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कॉन्टैक्ट लेंस के क्या फीचर होते हैं, उसके साथ साथ चश्मे के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कॉन्टैक्ट लेंस के बारे में। यदि आप कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ कर रहे हैं और किसी वर्किंग प्रोफेशन में हैं, कहीं बाहर जाना है आपको, तो आप के आँख में डायरेक्ट हवा, धूल या कोई इचिंग वगैरह हो रही है तो आपको समस्या हो सकती है। साथ ही आपको गॉगल्स का भी यूज करना पड़ता है, जिससे आप अपनी आंखों को सेफ रख सकते हैं। दूसरा, चश्मा जो है उसे आप लगा करके गाड़ी भी चला सकते हैं, धूल मिट्टी कण या कहीं भी जा सकते हैं, उसमें कोई समस्या नहीं होती है। बल्कि धूल और कीड़े मकोड़ों से बचत भी होती है, डायरेक्ट हवा का एक्सपोजर भी आंख में नहीं होता है। दूसरा, किसी वर्किंग प्रोफेशन में है तो इसमें कोई फीचर ऐसा नहीं होता है जैसे कि ARC coated या ब्लू रेज कोटिंग का लेंस इसमें अभी तक नहीं आया है, जबकि चश्मे में ARC और ब्लू ब्लॉकर लेंस उपलब्ध होते हैं, जिसे आप यूज़ करके किसी भी वर्किंग प्रोफेशन में, चाहे कंप्यूटर यूज़ करना हो चाहे मोबाइल दिन भर यूज़ करना हो, तो उससे आप अपनी आंखों को सेफ रख सकते हैं। कॉन्टैक्ट लेंस से एक विशेष फ़ायदा ये है कि वाइडर व्यू मिलता है। वाइडर व्यू मतलब कि जैसे हमारी नग्न आँख है उसका विजन या विजुअल फील्ड काफ़ी ज़्यादा होता है, जबकि चश्मे में विजुअल फील्ड एक पार्टिकुलर एरिया में ही रह जाता है। जैसे कि आप ओवेल यूज करेंगे तो एक पार्टिकुलर एरिया से ही लाइट का इंटेंशन आपकी आंख पे पड़ता है, तो इससे विजुअल फील्ड में थोड़ा सा आपके कमी आ जाती है चश्मे के उपयोग करने पर। अगला दोस्तों, यदि किसी को हाई पावर है तो कॉन्टैक्ट लेंस ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि इसमें इसको लगा करके कॉस्मेटिकली भी अच्छा लगता है और सामने वाले को पता नहीं चलता है इस पर्सन को कितने पावर का चश्मा लगा है। जबकि हाई पावर की स्थिति में चश्मा का लेंस मोटा हो जाता है, जिसे सामने से ही भद्दा लगता है और सामने वाला पर्सन ये समझता है कि अगले की आँख की रोशनी बहुत ही वीक है। अगला दोस्तों, कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ करके स्पोर्ट पर्सन कोई भी खेल आसानी से खेल सकता है। उसे कोई भी गेम खेल रहा है तो उसका यूज़ करके आप गेम को खेल सकते हैं। जैसे कोई गेम खेला जा रहा है तो उसमें चश्मा लगाकर यूज करना थोड़ा डिफ़िकल्टी होता है या समस्या होती है। अगला है दोस्तों वेदर प्रॉब्लम, यानी कि मौसम की समस्या। सर्दियों में क्या होता है कि कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ करने से फॉग बनने की संभावना नहीं होती है, जबकि चश्मा यदि आज आप यूज कर रहे हैं तो उसमें सर्दियों में फॉग बन जाता है लेंस पर, फॉग टाइप में आ जाता है, जिससे विजन क्लियर नहीं होता है। हालांकि कुछ ब्रांडेड कंपनियां एंटी फॉग लेंस का डिज़ाइन करने लगी हैं, जिससे इस समस्या से आप बच सकते हैं, लेकिन कॉन्टैक्ट लेंस में इसका विशेषकर फ़ायदा आपको मिलेगा। अगला दोस्तों थेरेपेटिक यूज है। थेरेपेटिक यूज का मतलब ये हुआ कि किसी की आंख में कोई एक्सीडेंट की वजह से या किसी चोट लगने की वजह से एक आंख ख़राब हो जाती है या दोनों आंख ख़राब हो जाती है, तो वह कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ करके कॉस्मेटिकली अच्छा लग सकता है, जबकि चश्मा यूज़ करके ऐसा नहीं हो सकता है। चश्मा यूज़ करने पर उसे सामने से ही उसकी आंख नज़र आती है तो थोड़ा सा ऑड लगता है। एक डिफरेंस विशेष ये होता है कॉन्टैक्ट लेंस और चश्मा यूज़ करते समय। अगला है दोस्तों वियरिंग प्रॉब्लम, यानी कि कॉन्टैक्ट लेंस को यूज़ करने में थोड़ी समस्या होती है, थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है। उसको यूज़ करने के लिए 2-4 दिन का प्रैक्टिस करना होता है, उसके बाद आप कॉन्टैक्ट लेंस का प्रॉपर यूज़ कर सकते हैं। जबकि चश्मे में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चश्मा कोई भी लगा सकता है, चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो या जवान हो, उसे लगाने में कोई समस्या नहीं आती है। अगला है हाइजीन की समस्या। कॉन्टैक्ट लेंस को लगाते समय या उतारते समय उसको हाइजीन रखना बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ कर रहे हैं तो उससे पहले आपने हाथों को पूरी तरीके से हाइजीन रखना है, उसके बाद ही कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ कर सकते हैं। या फिर चश्मे कॉन्टैक्ट लेंस को उतारते समय भी पहले हाथों को हाइजीन रखना है, तभी आप कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ कर सकते हैं। जबकि चश्मे में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चश्मा किसी भी केस में आप हल्का फुल्का हाथ गंदा भी है तो भी चश्मे का यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं आती है। कॉन्टैक्ट लेंस में लिमिटेशन टाइम बियरिंग है, यानी कि जो कॉन्टैक्ट लेंस का बियरिंग टाइम है वह लिमिटेशन होता है या लिमिट में होता है। जैसे कि आप वन डे वाला यूज़ कर रहे हैं तो केवल दिन में यूज़ कर सकते हैं, रात में सोते समय उसको हटाना पड़ सकता है। जबकि चश्मा लगा करके व्यक्ति सो भी सकता है, हालांकि ऐसा कोई करता नहीं है, लेकिन इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। लगाने पर टूटने का थोड़ा सा डर होता है और चश्मा कभी भी उतार करके कभी भी लगा सकते हैं, जबकि कॉन्टैक्ट लेंस में ऐसा नहीं। अगला है दोस्तों foreign body sensation. Contact lens के यूज़ के बाद में फॉरेन बॉडी सेंसेशन होता है, यानी कि कुछ अंदर ऐसा लगता है कि आँख में लगा हुआ है, फंसा हुआ है, तो कुछ इस प्रकार की समस्या होती है। जबकि चश्मे में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चश्मा आप लगाएंगे तो काफ़ी सेफ और सहज महसूस करेंगे। अगला है दोस्तों अवॉइड डस्ट एरिया, यानी कि धूल मिट्टी कड़ वाले एरिया में आपको कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ करके नहीं जाना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। ऐसे में कॉन्टैक्ट लेंस शहर के लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर है, गांव के लिए लोगों के लिए उतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। या फिर गांव में यदि आप रह रहे हैं तो आपको घर में ही रहना हो या कहीं पार्टिकुलर फोर व्हीलर से आना जाना हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज डस्ट एरिया से आपको बचना चाहिए, जहाँ पे धूल भरी हवाएं चलती हों या फिर गंदगी हो, तो ऐसे एरिया से आपको कॉन्टैक्ट लेंस से बचना चाहिए। जबकि चश्मा आप ऐसे एरिया में भी आसानी से पहन सकते हैं जिससे आपको बचत ही होती है, आपकी आंख सेफ रहती है। अगला दोस्तों, मेंटेन कॉस्ट। कॉन्टैक्ट लेंस काफ़ी महंगा होता है क्योंकि इसे वन डे या मंथली या ईयरली यूज़ करने के लिए ले सकते हैं, तो या इसको आपको बार बार ख़रीदना पड़ता है। यदि उसका उपयोग ख़त्म हो रहा है तो अगला आपको लेना पड़ेगा। जबकि चश्मा एक बार आप यूज़ करेंगे उसके बाद चश्मा लगभग साल भर या 2-2 साल तक लोग चला लेते हैं सेफली यूज़ करने की स्थिति में, तो थोड़ा सा ये सस्ता हो जाता है। और कॉन्टैक्ट लेंस का सोल्यूशन भी महंगा आता है जिसमें उस रखा जाता है। तो कुछ या विशेष अंतर हैं। अब इसमें आप स्वयं डिसाइड कर सकते हैं कि आप किस लोकेशन में हैं और क्या आपके लिए बेहतर होगा। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए। चैनल पर हमारे नए हैं तो रेड वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आँख से संबंधित वीडियो इस चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।